सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Study Stars को और लेटेस्ट वीडियो के लिए इस बेल आइकन को क्लिक कीजिए।
हेलो स्टूडेंट, मैं दीपेश केसरवानी आपको अपने इस YouTube channel Study Stars में छत्तीसगढ़ से संबंधित वीडियो प्रोवाइड करता हूं। देखिए, आज हम लोग बात करेंगे कि जो पटवारी का भी एग्जाम हुआ है उसके लिए dava apatti कैसे कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको cg vyapam के वेबसाइट पे आ जाना है। cg vyapam का वेबसाइट ओपन करना है आपको। फिर यहाँ पर dava apatti का ऑप्शन आपको मिल जाता है, इस पर क्लिक करके आपको इसके अंदर आ जाना है। देखिए, cg vyapam के वेबसाइट में dava apatti के लिए यहाँ पर सामने देख सकते हैं बताया गया है, निर्देश दिया गया है। निर्देश को क्लिक कर सकते हैं या फिर लिंक पर आप क्लिक कर सकते हैं। पहले आप निर्देश पढ़ लीजिए, उसके बाद हम लिंक पर जाएंगे। तो देखिए निर्देश क्या है, निर्देश यहाँ पर दिया गया है, देख लेते हैं। देखिए, dava apatti संबंधित निर्देश है। जो आपका पटवारी का एग्जाम हुआ है उसके लिए आप 18 मई 2022 को शाम के 5 बजे से पहले तक अप्लाई कर सकते हैं dava apatti के लिए। बाकी यहाँ पर इंस्ट्रक्शन दिया गया है, आप इसको आराम से पढ़ लीजिएगा। नीचे मेन चीज मैं आपको बता दूं कि फॉर्मेट कुछ इस प्रकार का रहता है, वो बताया गया है। चलते हैं हम लोग वापस वेबसाइट में। देखिए, अब आपको यहाँ पर लिंक पे जाना है, लिंक फॉर dava apatti। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाता है। यहाँ पर यूजर लॉगिन फॉर dava apatti पोर्टल दिया गया है। अब यहाँ से स्टेप बाय स्टेप आपको कैसे dava apatti के लिए अप्लाई करना है उसे आप यहाँ पे देखिए। देखिए यहाँ पर एक फॉर्म है जो कि यहाँ पर निर्देश दिया गया है dava apatti फॉर्म भरने के लिए। सबसे पहले आपको तो वेबसाइट पे जाना है, तो हमने वेबसाइट पर आ गए हैं। उसके बाद देखिए यहाँ तक हम आ चुके थे, तो हम यहाँ से बताते हैं। देखिए ऊपर क्या है, इंटर व्यापम फॉर्म रजिस्ट्रेशन नंबर, तो पंजीयन नंबर यहाँ पर आपको डालना है, अपना रजिस्ट्रेशन नंबर। देखिए उसके बाद आपको क्या करना है, डीओबी डालना है, डेट ऑफ बर्थ, जिसका फॉर्मेट यहाँ पर दिया गया है, देख सकते हैं। जन्म दिनांक अंकित करें, जन्म दिनांक इसी फॉर्मेट में रहे, देखिए इस प्रकार। फिर कैप्चा फिल करना है और सबमिट कर देना है, कैप्चा जो ये दिया गया है। जैसे आप सबमिट करते हैं, देखिए यहाँ पर जनरल गाइडेंस और यूजर मैनुअल भी दिया गया है। आप यहाँ पर आएंगे तो आपको यहाँ पर यूजर मैनुअल मिल जाता है, जिसको मैं अभी बता रहा हूँ वही यूजर मैनुअल है। ये जो फॉर्म मैं आपको बता रहा हूँ ये यहीं से निकाला गया है, यूजर मैनुअल से। फिर देखिए यहाँ पर आपका ये पोर्टल ओपन होगा। ओपन होने के बाद कुछ इस प्रकार से यहाँ पर आ जाएगा। लॉगिन करने के बाद आपका नाम यहाँ प्रदर्शित होगा, जो भी आपका नाम रहेगा आपके रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड के अकॉर्डिंग यहाँ पर प्रदर्शित होने लग जाएगा। उसके बाद आगे देखिए, आगे आप देखेंगे पोर्टल में देखिए क्वेश्चन पेपर आपको यहाँ पे चुनना है, फिर आपका सेट का नाम डालना है, फिर क्वेश्चन नंबर डालना है। देख सकते हैं आप यहाँ पर कुछ इस प्रकार का पीडीएफ है। जैसे कि आपको यहाँ पर आंसर देना है कि कौन सा आंसर लिया गया है और कौन सा आंसर हो सकता है, तो आप इस प्रकार यहाँ पे डाल सकते हैं। जैसे कि मॉडल आंसर यहाँ पर लिखा हुआ है, देखिए मॉडल आंसर क्या लिया गया है व्यापम के द्वारा, तो यहाँ पर जैसे कि अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट लिया गया है, तो यहाँ पर क्या लिया गया है डी, तो यहाँ पर आप इसको फिल कर देंगे। फिर ऑनलाइन दावा आपत्ति स्टार्ट डेट और आपके आपत्ति का इन डेट यहाँ पर बताएगा। पढ़ भी सकते हैं आप, यहाँ पर सारे चीज लिखे हुए हैं, पूरा सेट का नाम भी दिया गया है, सारे चीज आपको पूरी सुविधा मिलती है वेबसाइट के लिंक के अंदर जाने के बाद। लेकिन हम अभी यहाँ पर अप्लाई नहीं कर रहे हैं, इसलिए हम यहाँ पर लॉगिन नहीं कर सकते। चलिए आगे देखिए, फिर देखिए यहाँ पर आगे जो प्रोसेस रहेगा वहाँ पर आपका जो आंसर रहेगा उसको आपको यहाँ पर फिल करना है। फिर आपको उस उत्तर का कारण भी यहाँ पर बताना है कि उसका उत्तर क्यों है। उसके बाद आपको एक फाइल अपलोड करना है जो पीडीएफ में होना चाहिए। देखिए उत्तर से संबंधित फाइल यहाँ अपलोड करें, फाइल पीडीएफ में हो तथा पाँच पन्ने से अधिक ना हो तथा फाइल की साइज एक एमबी से अधिक ना हो। तो यहाँ पर आप फाइल अपलोड करेंगे, जो आपका आंसर रहेगा उससे संबंधित। यहाँ पर आप रिमार्क दे सकते हैं, आपके द्वारा दिए गए उत्तर के लिए अपनी राय यहाँ लिख सकते हैं। तो आप अपनी राय लिख सकते हैं, क्यों ये आंसर सही है क्यों नहीं है, ये सारी चीज़। बाकी याद रखिएगा यहाँ पर आप फाइल ज़रूर अपलोड कर दीजिएगा। जैसे कि आपका मैथ्स का आंसर है तो मैथ्स का पूरा सॉल्यूशन बना देना है सिस्टमेटिक तरीके से, क्योंकि मैथ्स का क्वेश्चन सेम क्वेश्चन मिलना मुश्किल है, इसलिए मैथ्स का आप सिस्टमेटिक आंसर बना के पीडीएफ बना के यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, या फिर जो भी सोर्स रहेगा आपका उसका पीडीएफ बना के यहाँ पर आप अपलोड कर सकते हैं। यहाँ पर क्लिक करना है, घोषणा पत्र पढ़ने के पश्चात यहाँ पर टिक करेंगे, फिर यहाँ पर सेव your answer करेंगे, प्रिंट रिसिप्ट आप यहाँ पर ले सकते हैं। देखिए यहाँ पर दिया गया है प्रिंट रिसिप्ट प्राप्त करें। आगे देखिए यहाँ पर दिया गया है आपके द्वारा भरी गई जानकारी, रोल नंबर, सेट, मॉडल, उत्तर, दावा पत्ती उत्तर, दावा पत्ती रीजन, आपके द्वारा चुनी गई उत्तर तथा रिमार्क यहाँ प्रदर्शित होंगे। तो जो जो आप फिल करेंगे वो सारी चीज़ यहाँ पर प्रदर्शित होगा। तो आप यहाँ से देख सकते हैं जो जो आपने फिल किया है। तो ये पूरा प्रोसेस जो है एक मैनुअल के रूप में बता दिया गया है। इस मैनुअल को सबसे पहले आप डाउनलोड कर ले, अच्छे से समझ ले, उसके बाद आप व्यापम की वेबसाइट पर जाकर इसे अप्लाई कर सकते हैं। मैनुअल कहाँ से मिलेगा? तो मैनुअल यहाँ पर मिलेगा, यूजर मैनुअल दिया गया है। सबसे पहले आप व्यापम के वेबसाइट पर आएंगे, दावा पत्ती पर जाएंगे, फिर लिंक फॉर दावा पत्ती पर जाएंगे। उसके बाद आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा। यूजर मैनुअल आप यहाँ से डाउनलोड करेंगे, उसको समझने के बाद आप इसे फिल करके आगे अप्लाई कर सकते हैं।
तो आई होप आपको क्लियरली समझ में आया होगा कि किस प्रकार से यहाँ पे अप्लाई करना है। तो ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन था आप लोगों के लिए कि किस प्रकार अप्लाई करना है। तो अगर आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करें और अगर कोई नया स्टूडेंट हमारे चैनल में पहली बार आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है, वहां से आप हमारे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन करें।